देश की सच्चाई, सच छुपने नहीं देंगे।
नमस्कार, अभी हमारी मौजूदगी बेगूसराय लोकसभा में है और लोकसभा चुनाव काफ़ी नज़दीक आ चुके हैं। आइए बेगूसराय लोकसभा के जनता से, आम जनता से हम लोग जानकारी लेने का प्रयास करेंगे। इस बार लोकसभा चुनाव कैसा रहेगा, कैसा रहेगा इस बार सर?
ठीक ठाक रहेगा। जैसे अभी कैंडिडेट का फिक्स हुआ है दो पार्टी से, एगो वामपंथी से हो गया है अवधेश राय, एगो बीजेपी से गिरिराज सिंह। हम लोग अभी निर्णय नहीं किए हैं, अभी और कैंडिडेट आएगा, जो अच्छा कैंडिडेट होगा उसको वोट देंगे।
अच्छा, अभी जो वर्तमान दो कैंडिडेट है आपके बीच में,
से और भी लोग आएगा, कैंडिडेट जो अच्छा होगा काम करने वाला उसको वोट देंगे। अभी अवधेश राय नया नया आया है अपना बछवाड़ा से, पाँचवा बार लगातार विधायक से चुनाव हारा था, तो कुछ तो इसके इसमें भी डिमेरिट होगा जिससे वजह से विधायकों का चुनाव हार रहा था। और गिरिराज सिंह तो बीजेपी से है, कोई काम वाम किया नहीं है यहाँ पे। बेगूसराय में एक यूनिवर्सिटी की ज़रूरत है, एक बहुत अच्छा हॉस्पिटल की ज़रूरत है, उस दोनों में फेल्यूर रहा। तो अभी समय इंतजार रहेगा, नॉमिनेशन होने दीजिए तब डिसाइड करेंगे।
नॉमिनेशन कब है आपको मालूम?
तेरह मई को वोट होगा, उससे पहले नॉमिनेशन होगा।
अठारह तारीख को। अठारह
हाँ, अठारह अप्रैल जाते हैं। और एक भी यहाँ एम बी बी एस कॉलेज या बढ़िया जो इंजीनियरिंग कॉलेज होता है हाई टेक हाई लेवल का, वो सब नहीं है। और उस सब का मुद्दा रहेगा इस बार, और जो अच्छा आश्वासन देगा उसको वोट दिया जाएगा।
यानी तीसरा विकल्प का, का तलाश है आप?
नहीं नहीं, जरूरी नहीं तीसरा, अगर अच्छा कैंडिडेट आ जाए तब उसको चुना जाएगा।
अरे अवधेश राय आपके बीच है,
अरे तो हम अवधेश राय के बदवा मजदूर थोड़े हैं जो उसी को अपना जिंदाबाद कर दे। समय आएगा तब वोट देंगे इसी को, अगर अच्छा कैंडिडेट यही रहेगा तो।
लेकिन गिरिराज सिंह को नहीं देंगे?
नहीं, गिरिराज सिंह को नहीं देंगे वोट।
स्पष्ट।
हाँ बिल्कुल, गिरिराज सिंह बीजेपी को वोट नहीं देंगे, बाकी जो उसमें बेहतर रहेगा बीजेपी छोड़ के उसको वोट देंगे।
क्या नाम हुआ?
बिलाल अहमद।
देखिए हमारे साथ बिलाल अहमद थे और इन्होंने खुल के बोला इस बार हम लोग बीजेपी को वोट नहीं देंगे, लेकिन जो महागठबंधन से हो, जो अच्छा प्रत्याशी जो हमारे जो जन समस्याओं को रखते हैं उनको इस बार वोट देंगे। आइए, क्या सर इस बार लोकसभा चुनाव में कैसा रहेगा?
लोकसभा चुनाव अभी तो कुछ कहा नहीं जा सकता है, खास करके बेगूसराय की सीट को लेकर। बेगूसराय विधानसभा, बेगूसराय लोकसभा में अभी तक दो प्रत्याशी नज़र आ रहे हैं। एक है
अवधेश राय जी, एक गिरिराज,
एक है अवधेश राय जी और एक है बीजा मंत्री जी। बीजा मंत्री हैं, उनको हम लोग बीजा मंत्री ही कहते हैं। हम लोग तलाश में हैं तीसरा चेहरा का। तीसरा चेहरा भी सामने आ रहा है, शायद नरेंद्र कुमार और बोगस सिंह का नाम आ रहा है सामने।
निर्दलीय
अगर वो लड़ते हैं, अगर वो लड़ते हैं तो हम लोग का पूरा समर्थन रहेगा, बिल्कुल पूरा समर्थन रहेगा हम लोग का।
अवधेश राय जी लड़ रहे हैं।
हाँ अच्छा है, सब स्वतंत्र है, लड़े, कोई दिक्कत नहीं है, गठबंधन के उम्मीदवार हैं, लड़े। लेकिन इनसे बेहतर चेहरा जो हम लोग को नज़र में आ रहा है, राकेश सिन्हा जी भी हैं, उनका भी नाम हम लोग सुन रहे हैं।
सोच अच्छी है, राकेश सिन्हा जी की सोच अच्छी है। संघ परिवार से हैं लेकिन सोच अच्छी है इनकी। अगर वो आते हैं या नरेंद्र कुमार सिंह, बोगो सिंह आते हैं, फिर देखा जाएगा।
एक भाई साहब ने बोला कि हम बीजेपी को वोट नहीं देंगे।
तो बीजेपी बीजेपी को तो वोट कर सकते हैं, बतौर कैंडिडेट जो बीजेपी का है, इस कैंडिडेट को वोट हम लोग नहीं करेंगे। हाँ अगर राकेश सिन्हा जी आते हैं तो फिर देखा जाएगा, बोगो सिंह आते हैं देखा जाएगा, गिरिराज सिंह को हम लोग वोट नहीं करेंगे। जी
बोबो सिंह को आप लोग
हाँ बिल्कुल एकदम।
देखिए, तीसरा चेहरा भी सामने खुल के आ चुके हैं। बोबो सिंह का नाम लिया जा रहा है। अगर बोबो सिंह अगर इस बार लड़ते हैं चुनाव तो पूरा समर्थन रहेगा इन लोग का। आइए भाई साहब से बात करें, कैसा रहेगा लोकसभा चुनाव में, क्या विकल्प है आप लोग?
बिल्कुल ठीक ठाक रहेगा।
तीसरा चेहरा का भी नाम सामने आ रहा है।
तीसरा चेहरा तो अभी हम लोग पता दो दिन तीन दिन पहले सुने कि राकेश सिन्हा भी लड़ेंगे। पहले वो संसद राज्यसभा से संसद है और हम लोग तो इंडिया गठबंधन को वोट देंगे। जो भी इंडिया गठबंधन फैसला करेगा उसी को हम लोग वोट देंगे।
इंडिया गठबंधन से आपका अवधेश राय जी।
हाँ उसी को वोट देंगे हम लोग, क्योंकि बीजेपी जो है मजदूर को बर्बाद कर दिया, किसान को छः हज़ार में वादा किया उसको बर्बाद कर दिया, दो करोड़ नौकरी का वादा किया उस, उस उसको बर्बाद कर दिया। बड़का जुट्टा पार्टी हम लोग नहीं समझ रहे थे, लेकिन माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी बोले थे कि जब महागठबंधन में थे तो वही बोले थे कि बड़का जुट्टा पार्टी है। हम लोग बाद में समझे कि बड़का जुट्टा पार्टी, जब माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बोले तब हम लोग को समझ में आया नहीं नहीं बात तो सही है, ये बड़का जुट्टा पार्टी है तो उसको वोट कैसे करेंगे हम लोग।
आज नीतीश कुमार साहब जी तो आधे एनडीए में है।
अब चला गया वो तो पलटू है इसलिए वो चला गया, लेकिन जब महागठबंधन में थे इस बात ये बात रखे थे कि बड़का जुट्टा पार्टी, वही बोले थे कि हम लोग को तब समझ में आया कि नहीं नहीं बा, बात तो सही है। बीजेपी से कोई भी आए तो हम लोग वोट नहीं करेंगे, हम लोग इंडिया गठबंधन में है और अब देश राय जो आला कमान का फैसला होगा उस पर हम लोग चलेंगे और उसी को वोट देंगे।
तीसरा चेहरा का भी नाम आ रहा है, बोबो सिंह का भी नाम।
नहीं नहीं हम लोग इंडिया गठबंधन को वोट देंगे बिल्कुल, और जहाँ तक होगा प्रयास करेंगे, दिलाएंगे, हर चीज़ करेंगे, वही हम लोग को राय है।
क्या नाम है?
मोहम्मद नूर आलम।
मोहम्मद नूर। देखिए, मोहम्मद नूर आलम जी थे हमारे साथ, इन्होंने स्पष्ट रख दिया है बात कि हम लोग गठबंधन से जो भी प्रत्याशी आएंगे उन्हीं को हम वोट करेंगे। आप किस नज़र से देख रहे हैं बेगूसराय लोकसभा चुनाव को?
देखिए मीडिया बंधु को मैं धन्यवाद देना चाहता हूं, जो आम जनमानस का जो भावना है उसको पटल पर लाने का प्रयास कर रहे हैं, प्लेटफॉर्म दे रहे हैं। निश्चित तौर पर सोशल मीडिया का धन्यवाद है। मैं बात करता हूं इस लोकसभा के चुनाव को किस दृष्टि से देखते हैं, तो समाज को कि पचहत्तर साल में ये आज़ादी का पचहत्तर साल हुआ है, संविधान लागू हुए चौहत्तर साल हो गया है और वोट हमारे लोग लगातार कर रहे हैं। तो पहले से कांग्रेस थे, कांग्रेस से जब उब गए थे लोग तो बीजेपी को लाए, दो हज़ार अटल जी को भी लाए, फिर मोदी जी को भी लाए। तो मैं कुल मिला के कहूँ तो कुल मिला के कहूँ जब तो पहले से कांग्रेस थे, कांग्रेस से जब उब गए थे लोग तो बीजेपी को लाए, दो हज़ार अटल जी को भी लाए, फिर मोदी जी को भी लाए। तो मैं कुल मिला के कहूँ तो कुल मिला के कहूँ जब कांग्रेस से उब चुके थे तो लोग बीजेपी को लाए, और फिर बीजेपी से उब गए हैं तो फिर कांग्रेस तरफ जाने का कोई सवाल नहीं है।
और जान लीजिए, आज के तारीख में चाहता है समाज S C S T O B C और माइनॉरिटी, जो चूँकि हम लोग जो है कपड़े की लड़ाई में यकीन नहीं करते हैं, हम लोग ब्लड खून की लड़ाई में यकीन करते हैं। तो अगर S C S T O B C और माइनॉरिटी का कोई चेहरा बेगूसराय में होता है तो प्राथमिकता के तौर पर हम लोग उनको सपोर्ट करेंगे। दूसरी बात है क्या कि कांग्रेस बीजेपी के म्यूचुअल स्टैंडिंग से दोनों के मिले मिले जुले प्रयास से ईवीएम मशीन लाया गया है। उनका मकसद है कांग्रेस जीते तो भी, बीजेपी जीते तो भी वो उन्हीं की जीत है। तो इसलिए हम लोग तीसरा एनडीए और यूपीए के अलावा जो तीसरा कोई विकल्प होगा जो ईवीएम मशीन का विरोध करना होगा और S C S T OBC minority का प्रत्याशी होगा, हम लोग खुल्लम खुली उसको सपोर्ट करेंगे। हमको हमको
पाँच वर्ष गिरिराज सिंह जी आपके बेगूसराय, कितना विकास?
वो पाँच साल में पाँच बार निकले, पाँच साल में वो रोड पर ही नहीं बाहर में रोड पर आके पाँच बार केवल निकले। कब कब निकले? तो जब रज, रजौड़ा में जब रजौड़ा में हिंदू मुस्लिम रंग देना था तब निकले। खातूपुर में जब मंदिर को उन्हीं लोगों ने तोड़ा और तोड़ के जब हिंदू मुस्लिम का रंग देने का मामला था तब निकले। बलिया में जब हिंदू मुस्लिम का रंग देना था तब निकले। उसके अलावा कभी भी निकले ही नहीं। इसलिए बस केवल अगर हमें हमें अगर धर्म पसंद है, हिंदू पसंद है, हिंदू तो भगवान पसंद है तो गिरिराज जी परफेक्ट हैं। लेकिन पार्लियामेंट में पार्लियामेंट में शिक्षा, स्वास्थ्य और डेवलपमेंट जरूरी है। इस आधार पर हम लोग जो है गिरिराज सिंह की जी को पसंद नहीं करते हैं।
कैसा प्रत्याशी आप लोग?
हमने क्या कहा, डेवलपमेंट जो हमारे एजुकेशन के सिस्टम को जो समान शिक्षा प्रणाली हो, गरीब का बच्चा हो, अमीर का बच्चा हो, जिसको एक स्कूल, एक यूनिवर्सिटी, एक कॉलेज में पढ़ाने का काम करे। उसके बाद एजुकेशन के अलावा स्वास्थ्य स्वास्थ्य मजदूर का आदमी हो या फिर राष्ट्रपति हो, सबका एक हॉस्पिटल में इलाज संभव हो पाए, कर पाए, वैसा उम्मीदवार चाहिए। और जितना भी संविधान सम्मत जो भी अधिकार है समाज के लिए, वो जो पटल पर उतारने का प्रयास करे, वैसा उम्मीदवार हम लोग चाहते हैं। और उसमें एनडीए यूपीए धोखा है, इनको बदलो मौका है। ईवीएम के माध्यम से, ईवीएम चूंकि कांग्रेस और बीजेपी के समर्थन में ही रहता है और कांग्रेस बीजेपी मिल के ईवीएम लाया और बहुजन जितने भी है एससी एसटी ओबीसी माइनॉरिटी, वो दोनों से उबे हुए हैं। उनका सोच है कांग्रेस जीते चाहे बीजेपी जीते, दोनों के दोनों एक सिक्के के दो पहलू है और दोनों से किसी समस्या का समाधान होने वाला नहीं है। मैं आपको बता दूं, संविधान में तीन सौ पंचानवे आर्टिकल है, एक भी आर्टिकल के ऊपर ना कांग्रेस काम किया और ना ही आरएसएस बीजेपी काम करने वाला है, ना कर रहा है। मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ, भारत के संविधान का आर्टिकल एक में लिखा हुआ है इंडिया that is Bharat, इस देश का नाम इंडिया है और भारत है, जबकि कांग्रेस और बीजेपी दोनों हिंदुस्तान बोल रहा है। क्या हिंदुओं का यह स्थान हिंदुस्तान है ही? भारत का संविधान कहता है इस देश का नाम इंडिया होगा अंग्रेजी में, नहीं तो इस देश का नाम भारत होगा। हिंदुस्तान इस देश का नाम नहीं है और हिंदुस्तान इस देश का नाम बोलने वाला जो है सब के सब धूर्त लोग हैं, चाहे कांग्रेस के लोग हैं, चाहे बीजेपी के लोग हैं, चाहे कम्युनिस्ट के लोग हैं, चाहे एबीसीडी जो भी लोग हैं, वो संविधान विरोधी लोग हैं। और जो संविधान विरोधी लोग हैं हम उनको पसंद नहीं कर सकते। बोल रहा हूँ, कांग्रेस बीजेपी धोखा है क्या? कांग्रेस बीजेपी से राहुल गांधी बाहर है क्या? कांग्रेस बीजेपी और कम्युनिस्ट और तमाम संविधान विरोधी लोग आरएसएस के दफ्तर में जाते हैं और आरएसएस संविधान विरोधी है, बहुजन विरोधी है, आरक्षण विरोधी है, इसलिए वो नहीं कह सकते हैं कि राहुल गांधी नरेंद्र मोदी से अलग हैं। क्योंकि नरेंद्र मोदी जब जीतते हैं तो सबसे पहले पहले धन्यवाद राहुल गांधी ही उनको देते हैं और राहुल गांधी जब जीतेंगे सबसे पहले पहले धन्यवाद मोहन भागवत और नरेंद्र मोदी ही उनको देंगे। इसलिए दोनों के दोनों एक सिक्के के दो पहलू हैं, हम दोनों में से किसी को पसंद नहीं करते हैं। जो संविधान सम्मत इस देश को इंडिया और भारत बोलने वाला होगा, जो S C S T O B C और माइनॉरिटी का प्रतिनिधित्व करने वाला होगा, हम लोग उसको समर्थन करेंगे और पूरे ताकत समर्थन करेंगे।
क्या नाम हुआ?
मैं रणवीर कुमार सलेश।
देखिए हमारे साथ रणवीर कुमार सलेश जी थे, इन्होंने विस्तार से बात रखा है बेगूसराय लोकसभा सीट को लेकर। और आइए चाचा, आ, क्या कहना चाहिएगा, इस बार लोकसभा चुनाव होने जा रहा है?
ठीक है जो सब दस आदमी जो करेगा वही ना करेंगे।
अच्छा,
हमें अकेला जा कहाँ जाएँगे?
हाँ, जो दस कहेगा उसके साथ रहिएगा।
हाँ? उसको साथ रहेंगे।
अच्छा चलिए आइए और हम बात करने का प्रयास करते हैं। वह है हमारे साथ। किस नज़र से आप देख रहे हैं लोकसभा चुनाव?
लोकसभा तो अभी ऐसा कैंडिडेट हमको नहीं मिला है। बोगो सिंह को आ जाते तो बहुत बढ़िया होता। बहुत बढ़िया विधायक भी दो तीन बार रहे हैं। मटिहानी में बहुत बढ़िया काम किया है बोगो सिंह। काम काम अभी भी कर रहे हैं। गरीब लोग जाते तो घुराते नहीं हैं। सब करते काम।
यानी बोबो सिंह को आप लोग
यहाँ नेता बढ़िया है, इसलिए चाहते हैं उसको। मजबूरी में तो देना पड़बे न करेगा गठबंधन को, कोई नहीं आएगा तब। ऐसे बोगो सिंह ठीक था।
मजबूरी में किसी को देना पड़ेगा अगर बोबो सिंह नहीं आता है।
हाँ बीजेपी तो नहीं है ना देंगे। हाँ इसलिए बोगो सिंह रहता तो ठीक रहता। हाँ।
बीजेपी को नहीं दीजिएगा।
बीजेपी को नहीं देंगे।
क्यों? पाँच वर्ष में इतना विकास किए हैं बेगूसराय में,
अभी जो भाई बोलबे न किया है, गिरिराज सिंह हिंदू मुस्लिम करता है। राजौरा में दंगा हुआ तो हिंदू मुस्लिम करवा दिया है। वहाँ जो सीलिंग तोड़ दिया उसमें दंगा करवा दिया है। उसके बाद और कोई काम नहीं करता है। नहीं कॉलेज स्कूल ये सब नहीं खोलता है, खाली हिंदू मुस्लिम करता है।
तो मतलब कैसा चेहरा देखना चाहते हैं आप?
अब गठबंधन में अभी तो अब देश का नाम चल रहा है, कोई नहीं आएगा तो देना पड़ेगा उनको। ऐसे बोगो सिंह हम लोग के लिए ठीक है, बात चल रहा है, हो जाए तो बढ़िया है।
क्या नाम हुआ आपका?
मोहम्मद तौकीर।
मोहम्मद तौकीर जी ना। देखिए मोहम्मद तौकीर जी का कहना है कि मजबूरन हम लोग इंडिया गठबंधन को वोट दे सकते हैं, लेकिन अगर तीसरा चेहरा हमारे बीच आते हैं, बोबो सिंह का नाम आ रहे हैं, तो बोबो सिंह अगर आते हैं तो हमारी समर्थन रहेगा कि बोबो सिंह को हम लोग वोट करेंगे और सांसद में भेजने का प्रयास करेंगे। आप बने रहिए हमारे साथ।